फिर भी उसको दबाने की कोशिश करेगा। ये इंसान की एक फितरत होती है। भाषा ऐसी यूज करते हैं, भाषा ऐसी यूज करते हैं कि यार अरे यार वो उस आदमी का भी तो आत्मसम्मान होगा, वो ऐसे तो बैठा नहीं है टाइम पास करने के लिए वहाँ, उसको खाली भरना तो दो वक्त पेट ही है, उसी के लिए तो बैठा है वहां पे। पैंसठ सत्तर साल के बुजुर्ग को किसी ने, ये रिक्शा चला रहे थे, चलाते चलाते पास में कोई बत्तीस पैंतीस साल का लड़का, थोड़ी सी कोई ट्रैफिक इतना भयंकर वहां पे, मतलब कि मतलब चींटी तक नहीं घुस सकती इतना ट्रैफिक वहां पे, हल्की सी स्कूटी उस बुजुर्ग ने टच कर दी अपने रिक्शा से, तो सर थप्पड़ मार दिया उसके बुजुर्ग। मेरे मेरे पे कर लेता, वो हाथ उठा देता मेरे पे, तो उसको पता है कि वो एक देगा मैं चार दूंगा खींच के वापस। अब अपन अच्छा ही कहाँ करते हैं, जहाँ पे दस लोग अपने को देख रहे हैं। कभी कोई आदमी, बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने अच्छाई वहां करी है जहां पे कोई उन्हें नहीं देख रहा है। बड़े बड़े शब्दों में लिखा होता है सामने कि फिक्स दाम की दुकान, एक दाम की दुकान, फिक्स रेट, कोई कोई वहां पे चू नहीं बोलता है। समझ में आई पांच हजार की है, ठीक है भैया ये बिल बना, और स्टैंडर्ड में ये बड़ी बड़ी थैली लेके हाथ से निकल गए, ओके। और ऐसा काफ़ी टाइम पहले की बात है, बारिश के टाइम पे मैं और मेरा एक फ्रेंड गाड़ी में थे। ये उस दिन क्या नई मटकी वगैरह लाई जाती है, उसकी पूजा वूजा होती है घर में, वो के किनारे मटकियां उसने लगा के रखी थी। आदमी जो बेचने वाला था वो खड़ा था वहां पे किनारे चाय की दुकान के नीचे, किसी तिरपाल विरपाल के नीचे, वहां पे बारिश से बचने के लिए। तो हमने गाड़ी खड़ी करी वहां पे, तो वो आदमी हमको देख के भाग के आया अपनी दुकान के पास। अब वो बारिश में भीग रहा है। नमस्ते व्यूअर्स, मैं सुमित भाई MB creation surat से। उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज का वीडियो व्यापार से पहले का रहेगा। जैसे व्यापार अपन चालू करते हैं, बिजनेसमैन हर कोई इंसान अपनी लाइफ में आजकल बनना चाहता है। ट्रेंड भी चल रहा है हर जगह पे कि यार नौकरी से ज़्यादा अच्छा बेटर बिजनेस रहता है, अपना खुद का बिजनेस करो, चाहे छोटा हो या बड़ा हो। छोटा होगा तो आप उसको बढ़ा लोगे, ये सारी चीज़ें कि बिजनेस में खुद के मालिक होंगे, सारी चीज़ होती है। लेकिन मैं उससे पहले की बात करूँगा, उससे पहले फेज की बात करूँगा कि जब बिजनेस आप व्यापार आप चालू करने की सोचते हैं ना, उससे पहले की जो अपनी लाइफ होती है उसके बारे में आज थोड़ी सी बात करूंगा कि भाई व्यापारी या फिर बिजनेसमैन बनने से पहले एक चीज बनना बहुत जरूरी होता है, वो होता है अच्छा इंसान। आज इसी टाइप के टॉपिक पे बात करूंगा कि अच्छा इंसान, वैसे तो आजकल की दुनिया के अंदर ये रीति रिवाज चल रहा है कि कोई भी इंसान अपने आप को थोड़ा सा भी बुरा नहीं मानता है, जबकि उसकी नज़र में बाकी पूरी दुनिया बुरी ही है। उसको ऐसा लगता है कि एक अकेला मैं अच्छा, बाकी मतलब सारी दुनिया मतलब कि बहुत बेकार है। अपन हर दिन हर अपने आस पड़ोस में देखते होंगे, जितने लोग मिलते हैं हमेशा क्या होती है कि यार दुनियादारी बहुत बुरी है, ये लोग बहुत बुरे हो गए आजकल, ये ऐसी वैसी अपन सारी बातें सुनते हैं, लेकिन कभी अपन खुद में झांक के नहीं देखते हैं, एक परसेंट भी नहीं देखते हैं कि क्या मैं इन्हीं लोगों में से हूँ, इसी दुनिया में से हूँ, या फिर मैं कुछ अलग हूँ। ये चीज़ कभी सोचते नहीं है। आज कुछ पॉइंट मैं आपको ऐसे बताऊंगा जिनके थ्रू आपको पता चलेगा कि आप में अच्छाई है या नहीं है। ये बहुत बड़ा पॉइंट है सोचने का और बनने का, क्योंकि इससे अपनी रिस्पेक्ट बनती है घर घर में, परिवार में, जो लोग आपको जानते हैं उनके सामने, आपके सामने कोई अगर आपके पास में जेब में पांच पैसे है ना, तो नॉर्मली अगर आप अच्छे इंसान नहीं भी हो तो भी उनके लिए अच्छे ही हो यार।
असल में आपको कैसा अच्छा होना चाहिए, या फिर आप, मुझे नहीं पता आप ये वीडियो को ज़्यादा सीरियस लेंगे या फिर नहीं लेंगे, लेकिन जो बातें मैं बताऊंगा ना वो सीधा यहाँ हिट करेगी और आपको खुद को फील होगा ये चीज़ कि यार ये चीज़ें तो मैंने आज तक करी नहीं, फिर मैं कैसा अच्छा इंसान हुआ। आजकल आप नॉर्मली देखते हो, आजकल ट्रेंड इस टाइप का चलता है। अगर आप अच्छा है, क्योंकि एक छोटी बात पहले बताता हूं कि कोई भी आदमी अपनी लाइफ के अंदर ना सबसे पहले उस इंसान को दबाने की कोशिश करता है जो उसके लेवल से नीचे होता है। ये फैक्ट बात होती है। अगर जब किसी को पता चल जाए ना कि यार इसका लेवल अपने से छोटा है, तो उसको वो हमेशा दबाने की कोशिश करेगा, उसको ऐसा बढ़ाने की कोशिश कभी नहीं करेगा, उसको हमेशा दबाने की कोशिश करेगा, चाहे वो बहस हो, चाहे मार्केट में कोई भी काम हो, किसी भी टाइप का, उसको हमेशा दबाने की कोशिश करेगा और खुद हावी होने की कोशिश करेगा। तो वहां पे चाहे खुद की गलती है फिर भी उसको दबाने की कोशिश करेगा। ये इंसान की एक फितरत होती है और हर नॉर्मली 99% लोगों में मैंने यही देखा है। मैं बाहर भी निकलता हूँ ना, जैसे नॉर्मल आप रोड किनारे पकड़ लो, आप सब्जी वब्जी खरीदने जाते हो किसी भी रोड किनारे, कोई फुटपाथ पे 2 किलो आलू, 3 किलो टमाटर, 4 हरी मिर्च, 5 नींबू लेके बैठा हुआ है, नॉर्मली कोई बैठा हुआ है, आप वहां पे मोल भाव करते हो ना, कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा, बहुत कम ऐसे इंसान होंगे जो वहां पे जाके मोल भाव नहीं करते। और वही आदमी होते हैं जो उसके साथ में वहां पे मोल भाव कर रहे हैं, भाई 20 रुपए किलो नहीं पंद्रह किलो, पंद्रह रुपए किलो लगा रहे तो लगा, और भाषा ऐसी यूज करते हैं, भाषा ऐसी यूज करते हैं कि यार अरे यार वो उस आदमी का भी तो आत्मसम्मान होगा, वो ऐसे तो बैठा नहीं है टाइम पास करने के लिए वहां पे, है ना। ये 4 किलो आलू बेच के वो कितना कमा लेगा भाई, वो उसको कोई ताजमहल बनाना नहीं है, वो कोई ऐसा नहीं है कि भाई वो <clears throat> आपसे कोई कंपटीशन करने के लिए खड़ा हो रहा है या फिर वो इतना बड़ा एम्पायर कर लेगा जितना आप नहीं कर पाओगे। उसको खाली भरना तो 2 वक्त पेट ही है, उसी के लिए तो बैठा है वहां पे। तो अपनी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उन लोगों के साथ में जो आपके, आपके नीचे स्तर पे हैं उनके साथ में हमेशा रेस्पेक्ट से बात करें, और जो आपसे ऊपर लेवल पे है उनके साथ तो करनी है, वहां पे ये उम्मीद रखो कि जो मेरे से ऊपर में वो मुझसे भी रेस्पेक्ट से बात करे। वो ऑटोमेटिकली मिलेगी, जब आप वैसे बनोगे तो आपको ही मिलेगी वो चीज़। तो आप नॉर्मल वहां जाते हो, 20 रुपए की जगह 15 रुपए करवाने की कोशिश करते हो। मैं कई बार देखता हूँ ऐसा, खून बहुत जलता है मेरा, लेकिन ठीक है अभी ज़्यादा बोलते कुछ नहीं है क्योंकि ज़माना वैसे भी यार कब कौन क्या घुसा दे चाकू को पता नहीं चलता है, तो ज़्यादा बोलते नहीं है, लेकिन खून जलता है वहाँ पे। और कई कई बार जब ओवर हो जाती है तो मुंह से निकल भी जाता है कुछ चीज़ें। तो नॉर्मल है कि यार कोई आदमी है 60 65 साल 70 साल का बैठा हुआ है, आप उसको 15 की जगह 20 रुपए, 20 की जगह 15 रुपए लगाने कर रहे हो और आप उससे इस तरीके से बात कर रहे हो जैसे मतलब उसका कोई वर्चस्व नहीं है दुनिया के अंदर और सारा अधिकार सिर्फ इस दुनिया के ऊपर, धरती के ऊपर, आसमान के ऊपर सिर्फ आपका है। तो उस हिसाब से क्यों बात कर रहे हो? आपको नहीं समझ में आ रहा है देना, आप आगे से ले लो, लेकिन आप बात उसके साथ कभी भी गलत नहीं कर सकते। आप ये खुद के ऊपर लो, अगर आपने ऐसा किया है ना कभी ना कभी लाइफ में, अगर बाई चांस किया, नहीं किया है तो बहुत अच्छी बात है ये। अगर आप वहां उस दुकान पे चढ़ते हो इस रेस्पेक्ट के साथ चढ़ते हो कि नहीं यार ये आ, मुझे खरीदना है, अगर ये 20 की जगह, अगर 20 की जगह 22 तो आपसे मांग नहीं रहा है, वो 20 ही तो मांग रहा है, तो वहाँ पे मोल भाव करने की क्या ज़रूरत है। वही यही सब लोग होते हैं ना जो जब मॉल में जाते हैं या फिर ऐसी स्टैंडर्ड वाली जगह जाते हैं जहाँ पे अपना लेवल मेंटेन करने के लिए आप मतलब सौ रुपये की जो चीज़ होती है उसके हज़ार रुपये दे के आते हैं और वहाँ पे एक रुपया भी कम करवाने के नहीं, नहीं बोलते हो किसी को भी। क्यों? क्योंकि आपका स्टैंडर्ड नीचे हो जाएगा और लोग आपके आपको देख रहे हैं वहाँ आस पड़ोस वाले क्या सोचेंगे आपके बारे में, ये सब दिमाग में आता है। तो वहाँ तो अपन दस रुपये की चीज़ के सौ दे के आते हैं, सौ वाली के हज़ार दे के आते हैं, और वहाँ पे वो खाली दो वक्त की अगर पेट भरने के लिए वहाँ पे अगर चार पाँच किलो आलू वो दिन के बेच रहा है तो उसमें अपन पंद्रह बीस की जगह पे पंद्रह करवाने की कोशिश कर रहे हैं, तो भाई उस पैसे से कौन सा ताजमहल अपना खुद का बन जाएगा। ये कभी भी इस टाइप की है ना जो आपको दिखे कि भाई फुटपाथ किनारे कोई बिजनेस कर रहे हैं, कोई लेडी बैठी हुई है, एजेड है, कोई अंकल बैठा हुआ है, एजेड है, अब इस उम्र में ना तो उनका बिजनेस का दिमाग चलेगा कि वो भाई किसी जाके मतलब कि वो अब नया Business startup करे और अपनी लाइफ, अपने दिमाग में क्या होता है भाई ये इनकी लाइफ है, उनकी है, है कोई दिक्कत थोड़ी है, पर इज्जत का तो अधिकार, उन्होंने तो कुछ बिगाड़ा नहीं अपना, तो अपना क्या अधिकार उनके साथ गलत बात करें अपन। नॉर्मली अभी कल मैंने मेरे रास्ते में ये चीज़ें क्या मेरा थोड़ा सा हुआ तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। कल ये पैंसठ सत्तर साल के बुजुर्ग को किसी ने ये रिक्शा चला रहे थे, चलाते चलाते पास में कोई बत्तीस पैंतीस साल का लड़का, थोड़ी सी कोई ट्रैफिक इतना भयंकर वहाँ पे, मतलब कि मतलब चींटी तक नहीं घुस सकती इतना ट्रैफिक वहाँ पे, हल्की सी स्कूटी उस बुजुर्ग ने टच कर दी अपने रिक्शा से, तो सर थप्पड़ मार दिया उसके बुजुर्ग के। अब उस टाइम वो मेरे हाथ नहीं आया, वरना तो ठीक है कुछ होती बातचीत, लेकिन ट्रैफिक बहुत ज़्यादा था वहाँ पे। तो अब खुद यार सोच के देखो कि वो आदमी पैंसठ सत्तर साल का है, उसकी शक्ल पे लिखा हुआ है, उनके दिख रहा है उनके शक्ल पे कि यार ये उतर के तुमसे लड़ नहीं पाएंगे भाई, तो तुम क्या उस पर हाथ उठा रहे हो यार, नहीं, थोड़ी बहुत तो होनी चाहिए। यही ले, ले मैं खड़ा था वहां पे, मेरी टच हो जाती गाड़ी, मेरे मेरे पे कर लेता वो, हाथ उठा देता मेरे पे, तो उसको पता है कि वो एक देगा मैं चार दूंगा खींच के वापस। ये चीजें होती है, तो आदमी वहीं दबाने की कोशिश करता है ना जहाँ पे वो सामने वाला हल्का दिखता है उसको, जहाँ उसको फील हो जाता है कि नहीं इसको तो मैं आसानी से दबा लूँ, दबा लूंगा, वहां अपनी राजाशाही साबित करने की कोशिश करता है। तो इस टाइप की गलतियां अपने जीवन में कभी मत करना, क्योंकि देखो मेन चीज क्या होती है ना, ये चीजें देखता तो कोई नहीं है, लेकिन आपकी अंतरात्मा संतुष्ट होती है इन चीजों से जब आप इस टाइप के काम नहीं करोगे तब। एक होता है वो ऊपर वाला, वो आपको 24 घंटे देखता है, मैं हमेशा बोलता हूँ, उसकी नज़र में सही गलत है ना जो काउंट होता है ना, अपन ऐसा सोचते हैं आप अपन अच्छा ही कहाँ करते हैं जहाँ पे 10 लोग अपने को देख रहे हैं। कभी कोई आदमी, बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने अच्छाई वहां करी है जहां पे कोई उन्हें नहीं देख रहा है, उनका कोई स्वार्थ नहीं है कि मुझे वाह वाही मिले, लोग मेरे को बोले यार वाकई में तू तो बहुत अच्छा आदमी है। आजकल अपन छोटी सी एक, एक छोटी सी अच्छाई अगर करने जा रहे हैं तो पहले पीछे कैमरा चालू होता है कि ले कैमरा चालू कर, अब मैं ये करने जा रहा हूँ। तुम चार दाने चावल के किसी को बांटने जा रहे हो तो पहले कैमरा चालू होता है, पीछे कर लो कैमरा चालू करो फिर बांटूंगा। तो वहां पे तो वो सब देख रहे हो तो सब कर सकते हैं यार, कोई भी कर सकता है, वो अच्छा ही थोड़ी होती है। क्या पता है बैक साइड कैमरे के पीछे उनकी लाइफ क्या है क्या नहीं है, कैसे डिसाइड कर सकते हैं अपन अच्छे हैं वो नहीं है।
दान करने से, इन सबसे नहीं होता है। आपकी अगर अंतरात्मा हैप्पी नहीं है ना कि आपने जो काम किया है वो बहुत सही है, आपके अलावा वो देखने वाला भगवान, उसने देखा, उसने राइट लगा दिया इस पे कि ये अच्छा काम है, तो वो वाकई में काउंट होता है कि ये अच्छा काम है और आप एक अच्छे इंसान हो। ये इस टाइप की गलतियां अपनी लाइफ में कभी भी जो आपसे निचले स्तर पे हैं, आपको दिख रहा है कि भाई वो अब अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकते, वो छोटा मोटा करके अपना गुजारा कर रहे हैं, उनकी उम्र इतनी हो चुकी है या फिर वो आ, फिजिकली डिसेबल्ड है, वो नहीं कर सकते, तो यार उनसे ये पाँच पचास रुपए की बहस कभी मत करो। जहाँ पे वाकई में होता है, अभी कपड़े के काम में ये चीज़ पकड़ लो, आपकी फेरी वाला जो होता है ना, शोरूम वाला होता है, उसके पास जाते हैं ना, कोई कम नहीं कराता चू, वहाँ बड़े बड़े शब्दों में लिखा होता है सामने कि फिक्स दाम की दुकान, एक दाम की दुकान, फिक्स रेट, कोई कोई वहां पे चू नहीं बोलता है। समझ में आई पाँच हज़ार की है, ठीक है भैया ये बिल बना, और स्टैंडर्ड में ये बड़ी बड़ी थैली लेके हाथ से निकल गए, ओके। और ऐसा फील करवाते हैं कि भाई हम शॉपिंग करते हैं, हैवी रेटों की परचेस करते हैं। और वही चीज़ अपन किसी जब अपनी गली में, अपनी घरों के पास में जब कोई फेरी वाला बेचने आता है वही चीज़, तो ऐसा दुत्कारते हैं उसको कि नहीं भाई वो पाँच सौ में देना तो दे, नहीं तो जा चल, नहीं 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 चाहिए भाई, पाँच सौ में देना हो तो आ जाना घूम के, इस तरीके की अपन बात करते हैं। तो ये चीज़ें वही दिखाती है कि आप आप जो आपसे नीचे के स्तर पे है आप उनको कैसे ट्रीट करते हो, है ना। ये चीज़ें सच में होती है। अगर आप खुद को आपको फील होता है ना कि आप एक अच्छा इंसान है या नहीं है, तो आप बनना चाहते हैं, तो ये चीज़ों का स्पेशल ध्यान रखना कि अपने से जो नीचे स्तर के हैं, कोई भी है, ये डिफरेंस है ना, भगवान ने करके नहीं भेजा है, ये अपन ने किया हुआ डिफरेंस है। आपने अगर पचास हज़ार आप कमा रहे हो, कोई दस हज़ार आप, कोई आदमी है जो दस हज़ार कमा रहा है, तो उसके साथ जितनी रेस्पेक्ट रेस्पेक्ट से आप बात करोगे ना, उसमें आपका कुछ नहीं जाना है, लेकिन वो इंसान आपका फ़ैन हो जाएगा वहाँ पे कि यार नहीं आदमी हो तो ऐसा हो। उसके दिल से जो आपके लिए निकलेगा वो सच निकलेगा, फिर वो वो बनावटी या दिखावटी कुछ नहीं निकलेगा। तो ये चीज़ें होती है ध्यान रखने लायक, ये चीज़ें बनाती है कि आप वाकई में अच्छे इंसान हो। ये एक छोटा सा किस्सा है हमारा खुद का। जब जैसे मैंने काफ़ी टाइम पहले की बात है, बारिश के टाइम पे मैं और मेरा एक फ्रेंड गाड़ी में थे। ये अपने एक त्यौहार होता है हमारे राजस्थानी में होता है और शायद कहीं भी हो, बाहर भी होता होगा, वो शीतला माता का कुछ आता है, तो उस दिन क्या नई मटकी वगैरह लाई जाती है, उसकी पूजा वूजा होती है घर में, वो चीज़ें, और खाना वाना बनता है काफ़ी। अगले दिन पूरा वो ठंडा भी बोलते हैं कई जगह पे कि वो अगले दिन पूरे दिन वही खाते हैं, मतलब कि जो रात को बनाया था उनके प्रसाद के लिए खाना। तो वो हम नई मटकी लाने जाते तो मेरा दोस्त ने वहाँ से जैसे हम मटकी खरीद रहे थे, तो उस दिन बारिश हो रही थी खतरनाक, और रोड के किनारे मटकियाँ उसने लगा के रखी थी। आदमी जो बेचने वाला था वो खड़ा था वहाँ पे किनारे चाय की दुकान के नीचे, किसी तिरपाल विरपाल के नीचे, वहाँ पे बारिश से बचने के लिए। तो हमने गाड़ी खड़ी करी वहाँ पे, तो वो आदमी हमको देख के भाग के आया अपनी दुकान के पास। अब वो बारिश में भीग रहा है वहाँ पे, सौ रुपये की चीज़ थी वहाँ पे, और वहाँ पे वो भाई पता नहीं क्या सूझा मेरे उस दोस्त को भी कि भाई वो सौ की जगह बोल रहा है कि भाई नहीं नब्बे लगा ले, नब्बे लगा ले। तो दो मिनट एक मिनट भी नहीं लगा मुझे उसे समझाने में हाथों हाथ। वो उसको दे के फ्री किया, वो मटकी लिए अंदर, फिर उसको आधे घंटे मैंने इसी बात पे है ना, जो आज वीडियो बना रहा हूँ, इसी बात पे मैंने उसको आधे घंटे लेक्चर दिया है। ज़िंदगी में उसने आज तक इतनी तगड़ी समझ में आई, ज़िंदगी में आज तक उसने रिक्शा में चढ़ता है कभी, या फिर ये <clears throat> कुछ इस तरीके का सामान खरीदता है, या फिर ऐसी जो भी फुटपाथ के किनारे कुछ खरीदता है जिनको अपने को पता है इनको कोई ताजमहल बनाना नहीं है, इनको कोई आपसे कंपटीशन करना नहीं है, आपके लेवल पे आना नहीं है, वो सिर्फ अपना पेट पालने के लिए काम कर रहे हैं। तो उसमें वो उसने आज तक पाँच रुपये दस रुपये कभी ज़िंदगी में कम नहीं कराए, जितना मांगा उतना दे के आया चुपचाप। भाव भी बाद में पूछने लगा कि भाई ये आलू क्या भाव है, टमाटर क्या भाव है, पता है उनको कि ये इसके पास में बैठा ये बीस रुपये दे रहा है तो ये भी बीस ही देगा, ये पच्चीस नहीं लेगा आपसे, क्योंकि उसको तो उसको ये है कि उसको भाई चार पाँच किलो आलू बेचने हैं अपने, तो वो पच्चीस ले लेगा तो कोई खरीदेगा नहीं उससे वैसे भी, तो उससे क्या भाव पूछने। तो जितने हुए वो लिए। ये बदलाव उसकी लाइफ के अंदर आया था और ये बहुत अच्छा बदलाव था। ये मैं चाहता हूँ कि हर किसी के अंदर आए। ठीक है, आप नुकसान मत करो अपना, आपको अगर पास में पंद्रह रुपये मिल रहा है देन आप बीस की तरफ मत जाओ, आप पंद्रह में ले लो यार, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वहाँ पे उनसे झिकझिक मत करो यार, एक दो रुपए के लिए, दो तीन रुपए के लिए। ये चीज़ें वाकई में कारगर नहीं होती है, क्योंकि आप करो जैसे हो, आप अच्छे बनने की कोशिश करो। देखो ऐसा नहीं है कि दुनिया पूरी ख़राब है या फिर ये है वो है, कई लोग इन इस टाइप से जीते हैं, बहुत लोग जीते हैं इस टाइप से, उनके मन की एक अलग ही संतुष्टि होती है और वो खुद अपने आप में मस्त रहते हैं कि यार ये ठीक है अपनी लाइफ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि मतलब क्या अभी अपन क्या ना इतना इरिटेशन अपने हो गई है फ़ोन देख के, ये चौबीस घंटे रीले वीले देख के कि अपन किसी भी इंसान को इंसान समझते नहीं है यार। जब बात करते किसी तो किसी से तो सिर्फ और सिर्फ चिड़चिड़ापन निकलता है मुंह से। नोट करते हो ना आप, घरों में भी अपने वैसे ही होता रहता है सबके, मैं तो इतने देखता हूँ आजकल। तो ये चीज़ों को हटा के थोड़ा सा पॉजिटिविटी की तरफ ध्यान दो, जो आपसे नीचे स्तर के हैं उनसे अच्छे से बात करो हमेशा। और ये चीज़ जब आप छोटी सी बदलाव कर लोगे ना तो आपको खुद को फील होगा, फिर आप बिजनेस चालू करोगे ना रियल में, या फिर चालू बिजनेस के अंदर इन चीज़ों को अपना के देखो, और जो सुकून मिलेगा, काम करोगे बहुत अच्छा लगेगा। हो सकता है दो पाँच हज़ार आप दूसरे से कम कमा लो यार, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपने कौन सी रेस में भागना है यार, वैसे भी अभी इतने धमाकेदार साइलेंट अटैक आते हैं, क्या किसी का कुछ भरोसा है नहीं, कभी कौन कब निकल जाता है। लेकिन ये बात सच होती है कि याद जो रहती है ना पीछे, वो इसी टाइप की आपकी जीवी ज़िंदगी रहती है। किसी से आप अच्छे से बात नहीं करो, कोई याद नहीं करेगा। आप उसको फील कराओ कि यार मैं आपके लिए अच्छा सोचता हूँ वाकई में। वो ज़रूरी नहीं है कि आप उसको ज़बरदस्ती कराओ, वो पॉइंट ही ऐसे आते हैं जब मिलते हैं तो भी हो जाती है। तो ये एक चीज़ थी जो मुझे आपको समझानी थी, उम्मीद करूंगा अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो अपनी लाइफ में ज़रूर सात दिन के लिए, दस दिन के लिए अपना के देखना। और पक्का हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ, अगर आपने दस दिन पंद्रह दिन इस बात को अपनाया, आप उम्र भर जीवन भर इस चीज़ को कभी छोड़ नहीं पाओगे अपनी लाइफ से। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, उम्मीद करूँगा ठीक लगा होगा। Thank you.